आप देख रहे हैं लोकल टीवी न्यूज 24 इंटु 7 सब पर नजर सब की खबर आपको बताते कि भागलपूर में अस्थानिय कारियाले परिसर में आयुजित हुआ इस कारियकरम के बाद BSSR संग की भागलपूर इकाई का चिकित्चा सम्मेलन जो की चिकित्चा एब मरमत समिती का चैयन संपन हुआ वहीं इस सबा को संबोधित करने के लिए BSSR संग के महासचीब देवासिस राय एवंको साध्यक्ष करनल मनोच चोधरी थे बताते चले के अगले दो बरसों के लिए कारिकारिनी समेती का चुनाव हुआ और इकाई के अध्यक्ष नितिन कुमार उपाद्यक्ष डॉक्टर भासकर सिंग, सचीब सुवोसित सेन गुपता, सहायक सचीब डीवी लाल, एवंको साध्यक्ष सीयो के साथ अन्यपतादिका कारियों का चैन सर्वसमत्ती से क्या गया, इस बारसिक सम्मेलन में भागलपूर के कई परतिनीदी ने भाग लिया पधान था, उनका सोसल सेक्रेटी, उनका कुछ नहीं है आज के डेट में, कोरोना के दोरान कितना मेडिकल लेपेंटेटिव हमारे बहुत लाखो की संख्या में एफ्रॉंट ऑफ वर्कर के रूप में काम किया है, लेकिन उनकी मिर्तिव हो गई, लेकिन उनको फैमिली को औ हमारा 2 साल में, हमारे सब İKAI में, हमारा जो कॉंस्टिटूशन से उसके प्रोविजां से कि 2 साल में हमारे यूनिट की कॉन्फरेंस होती है, उस पे कॉन्फरेंस में जो 2 साल का का कारेकरम है, जो हमारे All India, FMR AI, CITU है All India के और हमा स्टेड भी सरुनिन का गाइडलाइन से कुछ प्रोग्राम साते एं, कंपणी के खिलाफ हो सरकार के खिलाफ हो आर इसलिए इसलिए ये प्रोग्राम को हम लोग प्रोग्राम लेते हैं और संगठन के भी चर्चा करते हैं प्रजाताद्रिक प्रोसेस से कि हमारा एक पैनेल होता है उसके बाद लोग यहाँ पर अपना भोटिंग राइट से सब का भोट भी दे सकते हैं इसी तरह कॉनफरेंस होती है भागलपुर से विवेक कुमार की खास रिपोर्ट खबरों का सिल्चिला जारी रहेगा मिलतेक छोटे से ब्रेक के बाद तब तक आप बने रहे हैं लोकल टीवी न्यूज के साथ